सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और पाइए टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस सीधे अपने mobile फ़ोन पे। फ्रेंड्स, आज इस video में मैं आपको genuine और original Windows 10 operating system download करने का प्रोसेस बताऊंगा। आप चाहे तो Windows 10 इंस्टॉलेशन फाइल को अपने computer या फिर mobile फ़ोन से भी Download Kar sakte Hain. तो फ्रेंड्स, mobile से अगर आप Download करेंगे तो थोड़ा सा सिंपल है और जो वर्जन हम Download करेंगे वो बिल्कुल ओरिजिनल और genuine होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बट आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने computer में ब्राउज़र ओपन कर लेना है और गूगल में जाकर के सर्च करना है Download Windows 10 ISO। अब जैसे ही Download Windows 10 ISO search करेंगे तो सबसे ऊपर जो आपको लिंक मिलेगा आप वो देख लीजिएगा, W W dot Microsoft dot com का वेबसाइट है, उस पर जाकर के आपको क्लिक करना है। ठीक है, तो हम genuine version of Windows 10 Microsoft के ऑफिशियल वेबसाइट से जाकर के Download करेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये जो वेबसाइट है फ्रेंड्स वो ओपन हो चुका है। नीचे जब आप स्क्रॉल करेंगे तो लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे एक बटन मिलेगा डाउनलोड टूल नाउ। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको एक सॉफ्टवेयर, छोटा सा सॉफ्टवेयर है जिसे कि आपको Download करना होगा। तो देखिए यहाँ पे हमने इसे Download कर लिया है। उसके बाद आपको इसे ओपन कर लेना है। बहुत ही छोटा सा सॉफ्टवेयर है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले आपको इसे Download करना होगा, उसके बाद ही आप Windows 10 के genuine ISO file को Download कर पाएंगे। तो देखिए ये जो सॉफ्टवेयर है फ्रेंड्स ये Download हो चुका है और ओपन करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा आपके सामने में। यहाँ आपको थोड़ा सा वेट करना है फ्रेंड्स, क्योंकि ये जो सॉफ्टवेयर है, ये एप्लीकेशन है, ये आपके computer को चेक करेगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक लाइसेंस टर्म आएगा, आपको यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेना है, इसे एग्री कर लेना है। लाइसेंस टर्म्स को एक्सेप्ट करने के बाद आपको यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना होगा। उसके बाद एक नया पेज आएगा जहाँ पे आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे। सबसे ऊपर वाला ऑप्शन है अपग्रेड दिस पीसी नाउ, ठीक है। तो ये ऊपर वाला ऑप्शन उनके लिए है जो कि अपने पुराने operating system को Windows 10 में अपग्रेड करना चाहते हैं। तो आपको नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है, और उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आएगा जहां पे आपको लैंग्वेज, आर्किटेक्चर और एडिशन सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बाय डिफ़ॉल्ट कुछ सिलेक्टेड है, लैंग्वेज में इंग्लिश सिलेक्टेड है, ठीक है। आप देख सकते हैं एडिशन में Windows 10 सिलेक्टेड है और आर्किटेक्चर में 64 बिट सिलेक्टेड है। तो आप इस ऑप्शन को अनचेक करके आप इसे चेंज भी कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको सपोज आर्किटेक्चर को चेंज करना है, आपको 32 बिट operating system download करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। अगर आपको कोई दूसरे लैंग्वेज में Windows 10 operating system को Download करना है तो वो भी आप कर सकते हैं, या फिर आप जस्ट इसे क्लिक करके बाय डिफ़ॉल्ट नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा, choose which media to use, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे वाले ऑप्शन ISO file पे क्लिक कर देना है।
ठीक है, ISO file पे क्लिक करने के बाद आपको फिर से नीचे आकर के नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लोकेशन स्पेसिफाई करना होगा जहाँ पे आप इस ISO file को सेव करना चाहते हैं। तो आप अपने computer के हार्ड ड्राइव में जिस किसी लोकेशन में इस ISO file को सेव करना चाहते हैं उसे आप सिलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पे हमने डेस्कटॉप सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद फ्रेंड्स जैसे ही आप इस पर सेलेक्ट करके नेक्स्ट करेंगे तो डाउनलोड का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाएगा और कुछ ही मिनटों में या फिर कुछ घंटों में ये डाउनलोड हो जाएगा। डिपेंड करता है कि आपके इंटरनेट का स्पीड कैसा है। फ्रेंड्स अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप इस Windows 10 ISO file को अपने mobile फ़ोन में Download Kar sakte Hain. mobile फ़ोन में इसे Download करना काफ़ी ईजी है, बट एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है, वो ये है कि आपके mobile का data balance minimum six G B होना चाहिए, क्योंकि ये जो ISO file है इसका size almost five point five G B है। ठीक है, तो अब आपको क्या करना है, आपको गूगल सर्च में download Windows 10 ISO file search कर लेना है अपने ब्राउज़र को ओपन करके, और उसके बाद आपको सबसे ऊपर वाले लिंक पे क्लिक करना है और माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाना है। यहाँ जो वेबसाइट ओपन होगा फ्रेंड्स वो विंडोज़ या फिर जो आपके computer में वेबसाइट ओपन होता है उससे डिफरेंट होगा। ठीक है, यहाँ पे आपको कोई टूल Download करने की ज़रूरत नहीं है, आपको directly Windows 10 ISO file download करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए आपको सबसे पहले आकर के एडिशन में Windows 10 सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद कंफर्म करना है। इसके बाद आपको लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है कि आप किस लैंग्वेज में इसे Download करना चाहते हैं। तो यहाँ पे हम इंग्लिश इंटरनेशनल सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद आपको कंफर्म बटन पे क्लिक कर देना है। कंफर्म बटन पे क्लिक करने के बाद आपको आर्किटेक्चर सेलेक्ट करना होगा, 64 बिट या फिर 32 बिट, जो भी operating system आप आर्किटेक्चर Download करना चाहते हैं उस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा फ्रेंड्स। तो mobile में इसे Download करना काफ़ी सिंपल है, आपको कोई टूल Download करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसमें। तो यही वो प्रोसेस है फ्रेंड्स जिसके द्वारा आप बहुत ही आसानी से genuine copy of Windows 10 operating system आप Download Kar sakte Hain. तो आशा करता हूँ कि video आपको पसंद आया होगा। तो thank you very much friends for watching this video.